नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
अष्टमी और नवमी को Jharkhand में दिन भर बारिश के आसार। Jharkhand में दुर्गा पूजा पर बारिश के आसार हैं। महासप्तमी से महादशमी तक राज्य के ऊपर घने बादल छाए रहेंगे। वहीं दो अक्टूबर को राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की छिटपुट बारिश होगी, लेकिन तीन और चार अक्टूबर महाअष्टमी महानवमी को Ranchi व अन्य जगहों पर दिन भर बारिश होने का पूर्वानुमान है। महाअष्टमी के दिन तीन अक्टूबर को कहीं कहीं भारी बारिश होने की चेतावनी भी है। सिस्टम कमजोर होने के बावजूद महादशमी के दिन भी बादल छाए रहेंगे। इस दिन भी एक से दो बार बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी भाग पर बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण इसका असर अगले 24 घंटों के बाद पड़ना शुरू हो जाएगा। इसके उत्तर पूर्व दिशा में बढ़ने के कारण पश्चिम बंगाल के गंगे क्षेत्र से सटे संथाल परगना समेत राज्य के पूर्वी हिस्से में अच्छी बारिश होने की संभावना जताई गई है। Jharkhand के 6000 वकीलों के रद्द होंगे लाइसेंस। वकालत नहीं करने वाले वकीलों पर Jharkhand बार काउंसिल ने शिकंजा कस दिया है। ऐसे वकीलों का अब लाइसेंस रद्द हो सकता है। Jharkhand बार काउंसिल के पास अब तक करीब 6000 वकीलों के नाम विभिन्न बार संघों से मिले हैं। ये ऐसे वकील हैं जिनके पास वकालत का लाइसेंस तो है, लेकिन ये प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। इन्होंने दूसरा पेशा भी अपना लिया है। जो सूची प्राप्त हुई है उसमें ऐसे वकील हैं जो कोर्ट में बहस नहीं करते, लेकिन बार संघों में मतदान कर रहे हैं और वकीलों की कल्याणकारी योजनाओं का लाभ भी ले रहे हैं। इन वकीलों को शो काज कर जवाब मांगा जाएगा। नियमित प्रैक्टिस का प्रमाण पत्र नहीं देने पर लाइसेंस भी रद्द किया जाएगा। बता दें, Jharkhand में तीस हज़ार से अधिक वकील निबंधित हैं, लेकिन कई वकालत के पेशे में नहीं हैं। कई वकील लाइसेंस लेकर कोर्ट में प्रैक्टिस भी नहीं करते। Jharkhand में 600 नए रूट पर चलेंगी बसें। Jharkhand के गांवों को प्रखंडों व शहरों से जोड़ने के लिए 600 नए रूटों पर बसों व अन्य वाहन चलाए जाएंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर परिवहन विभाग ने रूट चयन और बस ऑपरेटरों को छूट का प्रावधान तय कर दिया है। शर्तों के साथ रूटों की न्यूनतम लंबाई 70 किलोमीटर रखी गई है। इसे मूर्त रूप देने के लिए मुख्यमंत्री गांव गाड़ी योजना जल्द ही कैबिनेट की मंजूरी के बाद लागू होगी। रूटों की संख्या और लंबाई आगे बढ़ाई भी जा सकती है। हालांकि पहले कम से कम 600 रूटों पर वाहन दौड़ाकर गांवों की शहर से कनेक्टिविटी बेहतर करने की दिशा में पहल होगी। बता दें, Jharkhand गठन के 22 वर्षों बाद भी राज्य का अपना परिवहन निगम नहीं है। इसके गठन की प्रक्रिया भी चल रही है। इस देरी का खामियाजा ग्रामीणों को भुगतना पड़ रहा है।
धनबाद में दो युवकों ने धार्मिक स्थल में की तोड़फोड़। गोविंदपुर थाना क्षेत्र की जमडीहा पंचायत के कुबरी टांड गांव में शुक्रवार को दो युवकों ने सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश की है। एक युवक ने बजरंग बली के प्रतिमा और शिवलिंग को क्षतिग्रस्त कर दिया। वहीं इस दौरान दूसरा साथी वीडियो बना रहा था। युवकों को तोड़फोड़ करते एक महिला ने देख लिया। हो हल्ला करने के बाद ग्रामीण जुटे और एक युवक को पकड़ लिया। इस दौरान उसका दूसरा साथी भाग निकला। लोगों ने मंदिर परिसर में खंभे से बांधकर आरोपित इम्तियाज अंसारी तेईस वर्षीय पिता मुस्लिम अंसारी की जमकर पिटाई की। कुछ देर के बाद दूसरा आरोपी जाहिद अंसारी पिता इमराज अंसारी भी पकड़ा गया है। Jharkhand सरकार ने केंद्र को सुखाड़ घोषित करने के लिए नहीं भेजे प्रस्ताव। Jharkhand सरकार ने अभी तक केंद्र सरकार को राज्य को सुखाड़ घोषित करने हेतु कोई भी प्रस्ताव नहीं भेजा है। वहीं केंद्र सरकार ने राज्य आपदा मोचन निधि के तहत 635 करोड़ रुपए केंद्रीय हिस्से के रूप में चार सौ छिहत्तर और राज्य के हिस्से के रूप में एक सौ अंठावन करोड़ रुपए राशि आवंटित की है। यह जानकारी केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पलामू के सांसद बीडी राम को लिखित रूप में दी है। बता दें, पलामू के सांसद बीडी राम ने Jharkhand सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि केंद्र द्वारा राज्य आपदा मोचन निधि से फंड आवंटित होने के बाद भी Jharkhand सरकार ने राज्य की जनता को सुखाड़ से राहत देने संबंधी कोई भी घोषणा नहीं की। यह बताता है कि राज्य सरकार सुखाड़ के प्रति गंभीर नहीं है, उसे किसानों के दुख दर्द से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ राजनीतिक करनी है। Ranchi में होगी जी ट्वेंटी देशों की बैठक, 540 प्रतिनिधि लेंगे हिस्सा। जी ट्वेंटी दुनिया के विकासशील व विकसित देशों का संगठन की बैठक 16 से 17 फरवरी और 16 से 17 मार्च 2023 को Ranchi में होगी। बैठक का स्थल Ranchi के कोल इंडिया कॉन्फ्रेंस हॉल में होगी। इसमें जी ट्वेंटी देशों के करीब 540 प्रतिनिधि भाग लेंगे। शुक्रवार को देश के जी ट्वेंटी के निदेशक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स सहित दो सदस्यीय टीम ने पुलिस मुख्यालय में डीजीपी नीरज सिन्हा, एडीजी अभियान संजय, आईजी अभियान अमोल होमकर और एसपी सुरक्षा शिवानी तिवारी सहित अन्य अधिकारियों के साथ जी ट्वेंटी की टीम ने बातचीत की है। इस दौरान जी ट्वेंटी के निदेशक व उनके साथ आए अधिकारी ने पावर प्रेजेंटेशन भी दिया है। हजारीबाग के दनुआ घाटी में टैंकर पलटने से गैस का रिसाव। बिहार Jharkhand की सीमा पर हजारीबाग के चौपारण थाना क्षेत्र के दनुआ घाटी में शनिवार की सुबह गैस टैंकर के पलट जाने की सूचना है। बताया जाता है कि बिहार की ओर जाने वाले मार्ग में टैंकर सड़क से उतरकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। इससे वहां गैस रिसाव की आशंका जताई जा रही है। स्थानीय लोगों ने गैस रिसाव की सूचना भी दी है। इससे बड़ी दुर्घटना हो सकती है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई। दुर्घटना के तत्काल बाद पुलिस को इसकी सूचना दे दी गई है।
पंद्रह लाख के इनामी माओवादी कारू यादव ने खोले राज। दो दिनों के पुलिस रिमांड पर आए पंद्रह लाख के इनामी माओवादी जोनल कमांडर दीपक उर्फ कारू यादव ने पुलिस के समक्ष कई राज खोले हैं। कारू के बताए अनुसार केरेडारी थाने की पुलिस और सीआरपीएफ बाईस बटालियन की टीम ने बकचुमा जंगल से पुलिस से लूटी गई दो इंसास राइफल, एक देसी कार्बाइन और एक पिस्टल बरामद की है। इसके अलावा 200 जीवित कारतूस भी बरामद किए गए। कारतूस को जंगल में मिट्टी में सुरक्षित तरीके से दबा कर रखा गया था। यह जानकारी प्रेस वार्ता के दौरान एसपी मनोज रतन चौथे और सीआरपीएफ कमांडेंट ने संयुक्त रूप से दी है। सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा का डेट शीट दिसंबर तक। सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए बड़ी खबर है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से बोर्ड परीक्षा 2023 की डेट शीट घोषित करने की अभी कोई संभावना नहीं है। परीक्षा नियंत्रण संयम भारद्वाज ने कहा है कि यह दिसंबर में आएगा। छात्र इसे C B S E dot G O V dot in website पर एक्सेस कर सकते हैं। ताज़ा जानकारी के मुताबिक केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दिसंबर में कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं की विस्तृत डेट शीट जारी करेगा। बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने मीडिया को औपचारिक बातचीत में बताया है कि साल 2023 में कक्षा 10 और 12 के छात्रों के लिए बोर्ड परीक्षा कोरोना वायरस महामारी के पूर्व के पाठ्यक्रम पर आधारित होगी। समय पर जमा करें लाइफ सर्टिफिकेट, नहीं तो बंद हो जाएगी पेंशन। पेंशन पाने वाले सेवानिवृत्त कर्मियों के लिए जरूरी खबर है, सभी जल्द से जल्द लाइफ सर्टिफिकेट बैंकों में जमा कर दे या फिर जीवन प्रमाण पत्र पोर्टल में अपडेट करे, नहीं तो दिसंबर से पेंशन बंद होने के खतरा मंडराने लगेगा। सीएमपीएफ प्रबंधन ने लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने को लेकर सभी बैंकों को पत्र जारी किया है। कहा है कि समय रहते प्रमाण पत्र जमा करने से प्रबंधन के साथ साथ बैंकों को भी सुचारू ढंग से पेंशन भुगतान करने में परेशानी नहीं होगा। इस पर सभी को ध्यान देने की जरूरत है। सीएमपीएफ की ओएसडी वैशाली कंधवे ने 27 सितंबर को इस संबंध में पत्र जारी किया है। के एन त्रिपाठी का नामांकन रद्द। झारखंड के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता के एन त्रिपाठी का कांग्रेस का बॉस बनने का सपना टूट गया है। उनका नामांकन रद्द हो गया। कांग्रेस के सेंट्रल इलेक्शन अथॉरिटी के चेयरमैन मधुसूदन मिस्त्री ने शनिवार को यह जानकारी दी है। श्री मिस्त्री ने बताया कि के एन त्रिपाठी ने जो नामांकन फॉर्म दाखिल किया था वह मापदंडों को पूरा नहीं कर रहे थे। हस्ताक्षर से भी जुड़ी समस्याएं थी। बता दें, के एन त्रिपाठी ने शुक्रवार को कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल किया था। शनिवार को स्क्रूटनी के दौरान उनके हस्ताक्षर में कुछ गड़बड़ी पाई गई। इसके बाद उनके नामांकन को रद्द कर दिया गया है।
Ranchi के बुड्डू एनएच तैंतीस में चल रहा था दूध के मिलावट का खेल। त्योहार के मौके पर दूध में मिलावट करने और फर्जीवाड़े का काम धड़ल्ले से चल रहा है। इस पर पुलिस शिकंजा भी कस रही है। इसी कड़ी में आज रांची पुलिस की टीम ने दूध में मिलावट करने वाले दो लोगों को रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। वहीं इस काम में इस्तेमाल किए जा रहे उपकरणों को भी जब्त किया गया। गिरफ्तार लोगों से पुलिस पूछताछ कर रही है। वहीं गिरफ्तार लोगों की ओर से मिली जानकारी के अनुसार अन्य जगहों पर भी छापेमारी की तैयारी की जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.